आप सभी को मेरा सादर प्रणाम। बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपका हमारे official YouTube channel Om Proptech private limited पर। मैं सोनिया चौधरी। तो सर्वप्रथम सारी जो यूट्यूब हमारी फैमिली है, एक तरीके से परिवार बन चुका है। जिस तरीके से आप लोगों ने हमें अपना स्नेह दिया है और जिस तरीके से आप लोगों ने हमारी सराहना की है, उसकी वजह से अब आज हर चीज़ संभव हो पाई है। हमसे आके आप जैसे मिलते हैं और आपका जो प्यार, आपका जो आशीर्वाद, आपका जो स्नेह हमें प्राप्त होता है, उसी की वजह से हम इतनी कोशिश और प्रयास कर पाते हैं कि अपने Om proptech के चैनल से आप तक सारी जानकारी पहुंचा पाए। तो तहे दिल से आप सभी का बहुत बहुत आभार और बहुत बहुत शुक्रिया। हर दिन मैं आपके सामने नई नई खबर लेकर, नई नई अपडेट लेकर हाजिर रहती हूँ और प्रभु से यही कामना है कि जो भी यूट्यूब फैमिली है, जो भी लोगों ने जिन भी सपनों के साथ यहाँ पर निवेश किया है, किसी भी जगह, यमुना प्राधिकरण हो, ग्रेटर नोएडा प्राधिकरण हो या कोई भी लोकेशन हो या कोई भी इन्वेस्टमेंट हो, भगवान से यही कामना करते हैं कि जो उनके सपने हैं वो सब साकार हों। तो आज मैं ये लेकर हाजिर हूं साथियों, देश में सबसे पहला सेमीकंडक्टर पार्क बनने जा रहा है, वो भी कहां पर? यमुना प्राधिकरण में। बेहद अच्छी खबर है, बेहद अच्छी अपडेट है और आज उसी को लेकर मैं आपके सामने हाजिर हूं। तो सबसे पहले डालते हैं एक बार स्क्रीन पर नजर। Yamuna Expressway औद्योगिक विकास प्राधिकरण यानी कि YEIDA शहर में देश का पहला सेमीकंडक्टर पार्क बनेगा और इसके लिए जो कंपनी को जमीन है वो भी आवंटित कर दी गई है और कैबिनेट से प्रॉपर पूरी तरीके से मंजूरी भी मिल चुकी है। तो अब चीजें सिर्फ ये नहीं कि हवा में है, बनेगा कब बनेगा, सारी चीजें फाइनल हो गई हैं, कैबिनेट से मंजूरी मिल गई है और जो जमीन है वो भी आवंटित कर दी गई है कंपनी को। वहीं साथियों MDP से भी बहुत अच्छी खबर ये है, MDP medical device park, तीन, तीन विदेश कंपनियां यहां पर आकर निवेश करने की अपनी इच्छा जता रही हैं और जल्द ही वो यहां पर निवेश करेंगी। वहीं देख लेते हैं 125 एकड़ जमीन का आवंटन करने के लिए कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। 125 एकड़ जमीन में ये सेमीकंडक्टर पार्क विकसित होगा, जिसके लिए पूरी तरीके से मोहर लग चुकी है और मंजूरी मिल चुकी है। यह कंपनी सेमीकंडक्टर पार्क बनाने के लिए अस्सी हजार करोड़ रुपए का निवेश करेगी। अस्सी हजार रुपए करोड़ का यहां पर निवेश हो रहा है सेमीकंडक्टर पार्क में। इसमें होगा क्या, इसमें बैटरी और जो एडेप्टर में लगाई जाने वाली चिप होती है उनको बनाया जाएगा। अभी तक ये जो सारी चीजें हमारे यहाँ इंपोर्ट होती थी, एक्सपोर्ट होती थी, वो हमसे विदेशों से मंगवाते थे, लेकिन अब सारी ही चीजें यहाँ पर मैन्युफैक्चरिंग होना शुरू होंगी। किस तरीके से एक अंदाजा लगाया जा सकता है कि जो अर्थव्यवस्था है और जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो कितना हमारी आगे बढ़ने की संभावनाएं हैं। मैटर करती हैं ये चीज़ें। जब हमारे खुद के देश में ही सारी चीज़ें मैन्युफैक्चरिंग होंगी, हमें कहीं से कुछ भी चीज़ मंगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वहीं देखते हैं सेमीकंडक्टर प्राइवेट लिमिटेड को आवंटन की मंजूरी दी गई है। कुछ महीने पहले ही सेमीकंडक्टर नीति को मंजूरी दी गई है, जिसके तहत पिछहत्तर प्रतिशत जमीन सब्सिडी यानी कि 100 करोड़ की पूंजी सब्सिडी 10 साल तक प्रदेश व केंद्र की जीएसटी की छूट, बिजली की छूट और कई अन्य लाभ उठा सकती हैं कंपनियां। शुरुआत में काफ़ी सारी रियायत दी है कंपनियों को कि किस किस में उन्हें छूट मिलेगी, जिसकी वजह से कंपनी को भी थोड़ा सा फायदा हो। एक और बड़ी खबर ये है मेडिकल डिवाइस पार्क की, जो मैंने अभी आपको बताई कि मेडिकल डिवाइस पार्क में तीन विदेशी कंपनियां निवेश कर सकती हैं। 17 से 19 अप्रैल तक जापान में होने वाले रोड शो में यमुना अथॉरिटी और उत्तर प्रदेश सरकार के कुछ अधिकारी वहां पर मौजूद होंगे। यहां पर तीन कंपनियां YEIDA में मेडिकल डिवाइस पार्क में निवेश करने के लिए एमओयू साइन करेंगी, मेमोरेंडम साइन करेंगी। तीनों कंपनियों से करीब पचास हजार करोड़ का निवेश आने की आशंका जताई जा रही है, उम्मीद जताई जा रही है। तो साथियों, ये बहुत बड़ी बड़ी चीज है जो उत्तर प्रदेश के यमुना प्राधिकरण क्षेत्र में आने वाली है, विकसित होने वाली हैं। बहुत लंबा टाइम पीरियड नहीं लेके चलेंगे, जैसे जैसे इन पर काम की शुरुआत हो जाएगी तो सारी चीजें आनी भी शुरू हो जाएंगी। हर चीज पर प्राधिकरण से लेके और सरकार ध्यान दे रही है कि कैसे एक अलग पहचान यमुना प्राधिकरण को और उत्तर प्रदेश को यहाँ से दे सकते हैं। साथ ही साथ ज्यादा से ज्यादा लोगों को कैसे रोजगार के अवसर दे सकते हैं, कैसे देश की अर्थव्यवस्था को बढ़ा सकते हैं और कैसे यहाँ की जो झलक है, यहाँ की जो नीति है उसे हर प्राधिकरण से कैसे अलग बना सकते हैं। बाकी मैं तो हर दिन आपके सामने रूबरू रहती हूँ नई नई अपडेट के साथ, नई नई खबर के साथ, और हमेशा लोगों से यही कहती हूँ कि अच्छा समय है फिलहाल इन्वेस्टमेंट करने का। क्योंकि देखो, अगर बात कर ले हम गुड़गांव की, तो आज से 20 साल पहले हम वहां पर निवेश करने के लिए इतने इच्छुक नहीं होते थे कि अभी बहुत समय लगेगा, वहां अभी कुछ नहीं है। लेकिन अगर हमें पता होता कि वहां ये सारी चीजें डेवलप होने वाली हैं तो क्या वहां पर हम निवेश नहीं करते? बिल्कुल करते। लेकिन हम यमुना प्राधिकरण की तो हर दिन आपको अपडेट दिए जा रहे हैं कि यहाँ पर सब कुछ डेवलप होगा। यहाँ आपके पास ये ऑप्शन नहीं रह जाता है कि हमें नहीं पता था ये चीजें आने वाली हैं। यहाँ हम आपको यही कोशिश करते हैं कि सारी जानकारी आपको दे, क्या यहाँ पर आने वाला है, क्या यहाँ पर हो रहा है, किस तरीके का यहाँ का भविष्य होगा।
बाकी आपको कोई भी जानकारी चाहिए यमुना प्राधिकरण से 6 परसेंट किसान कोटा से रिलेटेड, सात परसेंट किसान कोटा से रिलेटेड, तो हमेशा नंबर मेंशन रखते हैं स्क्रीन पर, ताकि आपकी जो भी क्वेरी हो, जो भी क्वेश्चन हो, उसका हम सटीक जवाब दे पाएँ और सारी जानकारी आपको दे दे पाएँ। नंबर है nine eight double zero five double zero seven double zero eight five one zero eight zero one eight zero one. ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा, क्योंकि जो भी इंफॉर्मेशन जिसको चाहिए वहाँ तक पहुँचना बेहद ज़रूरी होता है। बाकी आपका स्नेह और आपका आशीर्वाद ऐसे ही बना रहे हम पर, और हम भी हर दिन प्रयास करते रहेंगे कि आप तक सारी जानकारी समय पर पहुंचाते रहें। आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार।